अभिनंदन, आभार और बहुत बहुत स्वागत है दोस्तों ज्योतिष विज्ञान के इस ऐतिहासिक चैनल पर, और मैं हूँ आप सबका एस्ट्रो दोस्त RUPEN R. Shah. 2021 की ईयरली प्रिडिक्शन लग्न के हिसाब से शुरू की गई, तब सिर्फ यही मोटिव था कि आप लोगों को एक ग्लिम्स दिया जाए कि 2020 सभी का कैसा भी गया हो, लेकिन 2021 कैसा जाने वाला है। अब जिस तरह से आपको एक्यूरेसी मिलती गई, आप लोगों के बहुत सारे कमेंट्स मिले। उसके बाद दो कोशिशें और की गई। फरवरी महीने से हमने मंथली प्रिडिक्शन शुरू किया लग्न के हिसाब से, जहाँ ईयरली प्रिडिक्शन में बहुत ही शॉर्ट दो या तीन सेंटेंस में बताया गया था। यहाँ पे हम ये मार्च महीने की प्रिडिक्शन है, पूरे महीने को तीन या चार सेगमेंट में डिवाइड करेंगे और विस्तार से बताएँगे कि इस महीने में क्या-क्या चीजें इन तीनों टाइम स्पान में घटित हो सकती है। और उसके बाद की एक कोशिश, एक सात दिनों की विंडो, मतलब साप्ताहिक प्रिडिक्शन समझ लीजिए, उसमें जितने लग्न के लिए पॉसिबल होगा उतने लग्न के लिए हम डेट वाइज लाने की कोशिश करेंगे कि प्रतिदिन क्या चीजें घटित हो सकती है। बिल्कुल विश्वास मत कीजिएगा, लेकिन एक चीज जरूर से कीजिएगा, मंथली प्रिडिक्शन हो या साप्ताहिक प्रिडिक्शन हो, दो तीन वीडियोस सेव करके रखिए या कैलेंडर में या कहीं पे भी मार्क करके रखिए, एनालाइज कीजिए कि कितनी चीजें सही होती है, उसके बाद भरोसा कीजिए, फिर इस परिवार के साथ रेगुलर जुड़िए और मंथली प्रिडिक्शन, साप्ताहिक प्रिडिक्शंस को अकॉर्डिंगली देख के प्लान करके 2021 को हम डेफिनेटली बेहतर बना सकते हैं। मार्च महीने की सीरीज में कल मेष लग्न की से हमने शुरुआत की थी, आज वृषभ लग्न की बात कर रहे हैं। राशि आपकी कोई भी हो सकती है। देखिए, मैं मेरे खुद की बात करूँ तो मेरी चंद्र राशि तुला है, लेकिन जब मैं अपना जन्मांक खोलता हूँ, एक बार आपको आपका जन्मांक खोलना पड़ेगा, बहुत सारी कुंडलियाँ होंगी, लेकिन जो पहली कुंडली होगी वो होगी लग्न कुंडली या जन्म कुंडली, ठीक, वो लिखा होगा, वो पहली कुंडली देख लीजिए, उसके ये जो सेंटर का खाना होता है उसे लग्न कहते हैं। यहाँ पे लग्न ल एसेंडेंट या एएस लिखा होगा, साथ में अगर यहाँ पे दो नंबर लिखा हुआ है तो आपका वृषभ लग्न हुआ। सिर्फ यहाँ पे देखना है कौन सा नंबर लिखा हुआ है। खाना खाली भी हो सकता है, वहाँ पे कोई ग्रह भी हो सकते हैं। तो मेरी चंद्र राशि तुला है, लेकिन जब मैं अपना जन्मांक खोलता हूँ तो वहाँ पे लग्न में दो लिखा हुआ है, मतलब अगर मैं अपने लिए देखना चाहूँगा तो मैं वृषभ लग्न देखूँगा। ठीक इस तरह से आपको देखना है। फिर से एक बार कह रहा हूँ, बिल्कुल भरोसा मत कीजिए, लेकिन इसे मार्क करके रखिए दो महीने, दो एक महीने, और जो साप्ताहिक प्रिडिक्शन जा रही है उसे टटोलिए।
कि कितनी एक्यूरेसी इसमें आ रही है और उसके बाद अकॉर्डिंगली प्लान कीजिए। 2020 कैसा भी गया हो 2021 को हम, अगर हमें पता हो कि किस प्रकार की गतिविधियाँ होने वाली है तो मुसीबतों से हम बच भी सकते हैं और पॉजिटिव थिंग्स को हम एक्सप्लोर भी कर सकते हैं। चलिए, कैसा जाएगा? शॉर्ट एंड स्वीट पहले ये जान लेते हैं, उसके बाद तीन सेक्शन में हमने डिवाइड किया है। फाइनेंशियली अच्छा है। वृषभ लग्न वालों के लिए फाइनेंशियली ये महीना अच्छा है, लेकिन कभी खुशी कभी गम वाली परिस्थितियाँ हैं, एक तरह से डेंजरस भी कह सकते हैं। आपके लग्न में ही अंगारक दोष बनने के लिए जा रहा है। आज सुबह ही वो प्रिडिक्शन डाली गई, अंगारक दोष क्या क्या धमाल मचाएगा। तो आपके तो लग्न में ही ये अंगारक दोष बनने के लिए जा रहा है, तो गुस्सा आपको बहुत आएगा पूरे मार्च महीने में। फरवरी के अंत भाग से ही कई लोगों के जीवन में इसकी शुरुआत हो चुकी होगी, यकीन मानिए हो चुकी है या फिर होने की कगार पर है। गुस्सा आ रहा है लेकिन आप बोल नहीं रहे, मत कीजिएगा। राहु और मंगल एक साथ आए हैं तो ये छोटी छोटी बातों पर आपके दिमाग का पारा अलग लेवल पे पहुंचा देगा। ऐसी बातें जो पहले आप बहुत ही इजीली इग्नोर कर जाते थे, अगर ऐसा कुछ वाणी व्यवहार में आपने कर दिया या बोल दिया तो उसके बहुत गंभीर परिणाम भुगतने के लिए तैयार रहिएगा। बहुत ही स्पष्ट रूप से कह रहे हैं, गुस्से के ऊपर काबू रखिएगा। लाइफ पार्टनर से विवाद होने की बहुत ही प्रबल संभावना है, क्योंकि जहां पे अंगारक दोष लग्न में बन रहा है वहां से सप्तम दृष्टि आपकी दाम्पत्य जीवन की होती है, तो लाइफ पार्टनर से विवाद की स्थितियां बनेंगी इस महीने में। लाइफ पार्टनर आपको डोमिनेट करने की पुरजोर कोशिश करेगा। पुरुष है तो आपकी वाइफ, और अगर आप स्त्री है तो आपके हस्बैंड आपको डोमिनेट करने की जबरदस्त कोशिश करेंगे। आपके सेल्फ रिस्पेक्ट को भी कभी-कभी लगेगा कि ये क्या हो रहा है, लेकिन विवाद मत करिएगा, क्योंकि ये अंगारक दोष आपको नुकसान पहुंचा के जाएगा। सामान्य रूप से वृषभ लग्न वालों को मैंने देखा है, मतलब सिर्फ ब्यूटी को सिर्फ कलर से नापा नहीं जाता, मेल हो या फीमेल हो, ये होते बहुत ही शौकीन है और एक गजब गजब का अट्रैक्शन होता है इनमें, चुंबकीय आकर्षण होता है। वृषभ लग्न शुक्र का खुद का लग्न है, तो वृषभ लग्न वालों की देखिएगा, उनकी आईज, उनकी स्माइल, उनका एक पर्सनालिटी का एक अलग लेवल होगा। कुछ ना कुछ होंगे कि लोग उनकी तरफ अट्रैक्ट होते होंगे। ये सामान्य रूप से देखा गया है कि ये चीजें होती है। विवाह के योग बन रहे हैं, those who are unmarried, yes, विवाह के योग बन रहे हैं। प्रॉपर्टी लेने की अगर आप सोच रहे हो तो इस महीने में मत जाइएगा, बिल्कुल अच्छे संयोग नहीं है, क्योंकि मंगल राहु का ही अंगारक दोष बन रहा है। स्टूडेंट्स के लिए अच्छा समय कह सकते हैं, जॉब और बिजनेस के लिए बहुत अच्छा समय है। ये ओवरऑल बता दिया। अब फटाफट देख लेते हैं। पहली विंडो एक से दस मार्च क्या होगा।
फरवरी के अंत भाग से लेकर ही आप देख लेंगे कि पहले दस दिनों में those who are seeking for a new job आपके लिए अगर इन दस दिनों में कॉल आता है तो चांसेस बहुत ही प्रबल है। बिज़नेस एक्सपांड करना अगर आप चाहते हैं तो यहाँ पे March महीने में आपके लिए पहले सप्ताह से ही वो प्रोबेबिलिटीज बनना शुरू होंगी। और स्पेसिफिकली अगर आपका ट्रांसपोर्टेशन का बिज़नेस है तो ये पहला, पहले दस दिन आपके लिए काफ़ी अच्छा रहेगा। आपको पहले दस दिन कार्य क्षेत्र में आप लकी हैं, ऐसा महसूस भी करवाएगा, यात्रा के भी संयोग बन रहे हैं। और मित्रों के साथ कुछ हँसी हँसी खुशी के पल भी बिताएँगे। स्टॉक मार्केट में जो काम कर रहे हैं, उनके लिए भी ये पहले दस दिन गुड न्यूज़ लेकर आ रहे हैं, लेकिन फिर से एक बार झगड़ों से बचना होगा। फरवरी के अंत भाग से ही आपको इसका पता चल जाएगा, झगड़ों से बचिए और कुछ भी ज़्यादा एडवेंचरस करने की कोशिश मत कीजिए। रूटीन चल रहा है, वो चलने दीजिए। सप्ताह के ये जो एक से दस दिनों की विंडो है, उसके आखिर में आपको ये महसूस करवा सकता है कि कोई आपका गुप्त दुश्मन आपके पीठ के पीछे कुछ गेम खेल रहा है, लेकिन शायद आपको पता नहीं चलेगा। और इसका परिणाम ये भी हो सकता है कि आप चीट होंगे या आप बेवकूफ़ बनेंगे। लेकिन बहुत बड़े लेवल पे मत बनिएगा। चीट या बेवकूफ़ का मतलब आपको गलत बोल के आपसे आपसे खर्चा करवाया जाए, आपसे पार्टी दी जाए, या उधार के कुछ पैसे लेके कोई फ्रेंड वगैरह चला जाए या रिलेटिव वगैरह चला जाए, ऐसी कुछ चीज़ें हो सकती है। तो बेवकूफ़ बनिएगा, बेवकूफ़ बनने में कोई बुराई नहीं है, लेकिन बहुत बड़ा बेवकूफ़ मत बनिएगा। ये चीज़ें होने के लिए जा रही है एक से दस तारीख में। दूसरे पार्ट में देख लेते हैं, ग्यारह से बीस तारीख में यहाँ पे भी नई जॉब ढूँढने वालों के लिए March महीना खुशियों की सौगात लेकर आ रहा है। कार्य क्षेत्र के लिए ज़बरदस्त है, बिज़नेस के लिए भी ये सुपर्ब है। और जो पहले दस दिनों में आखिर में आप बेवकूफ़ बने होंगे, इस सप्ताह में आप रिवाइव करेंगे अपने आप को, गलतियाँ सुधारेंगे, फिर से अपने आप को री एनर्जाइज करेंगे। ग्यारह से बीच में आपके पास इनकम का एक अच्छा खासा सोर्स भी आने वाला है, ये भी प्रबल संयोग है। फैमिली के साथ मध्य मतलब ग्यारह से बीच में उसका मध्य भाग समझ लीजिए, वहाँ से फैमिली के लिए अच्छा टाइम है, लेकिन अंत भाग आते आते आप कुछ रिस्क ले बिज़नेस में, ऐसे भी संयोग बन रहे हैं। वो रिस्क आप लेते हैं तो सक्सेस के भी संयोग हैं। रिलेशन सुधारने की आप कोशिश भी करेंगे, क्योंकि शुरुआत में भी हमने बताया था कि लाइफ पार्टनर डोमिनेटिंग रहेगा इस पूरे महीने में, तो आप रिलेशन सुधारने की कोशिश भी करेंगे। कामयाब कितनी होगी वो आपको ये थर्ड पार्ट में पता चलेगा। 21 March से 31 March ये हेल्थ के लिए अच्छा नहीं दिख रहा है, आपको कॉशियस रहना चाहिए।
लव बर्ड्स के लिए ये काफ़ी अच्छा है। स्टॉक मार्केट में जो लोग काम कर रहे हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छा है। स्टूडेंट्स के लिए काफ़ी अच्छा है। क्रिएटिव आइडियाज़ के सेक्टर में जो काम कर रहे हैं, उनके लिए काफ़ी अच्छा है। पारिवारिक माहौल अच्छा बनेगा क्योंकि 11 से बीच में अपने रिलेशन सुधारने की कोशिश की थी तो शुरुआत में उसका अच्छा असर आपको देखने को मिलेगा। लेकिन लड़ाई झगड़ों से बचिएगा। मध्य भाग के बाद से अचानक से परिस्थितियाँ बद से बदतर बनने के संयोग हैं। 21 से 31 मध्य भाग मतलब समझ लीजिए 25 मार्च से मार्च के एंड तक कुछ ऐसी लड़ाई झगड़े हो सकते हैं जिसकी है, आपकी हेल्थ के ऊपर असर पड़ सकता है। और फिर आप प्रयत्न करेंगे लाइफ पार्टनर के साथ पैचअप करने का, लेकिन वो हो ही नहीं, ऐसा थोड़ा आप कंट्रोल रखें तो ज़्यादा अच्छा है। ये बहुत प्रबल संयोग बन रहे हैं। इनकम का सोर्स आपके लिए बना रहेगा, जॉब बिज़नेस के लिए ज़बरदस्त है, लेकिन जो जहाँ पे आपको कंट्रोल रखना है वो है आपकी वाणी और आपका व्यवहार। परिस्थितियाँ आपके लिए ठीक नहीं दिख रही है। ये लास्ट के कुछ दिन आपके लिए अपमान वाली परिस्थितियों का सर्जन करवा सकते हैं। आपको दुख भी होगा, केयरफुल रहिएगा, क्योंकि ये एक चीज बहुत बड़ा माइनस पॉइंट है आपके लग्न में ही ये सारी चीजें घटित होने वाली। तो ये था शॉर्ट एंड स्वीट। अब देखिएगा कि कितनी चीजें वृषभ लग्न वालों के जीवन में होती है। मैं खुद वृषभ लग्न हूं तो इस मामले में तो मैं कॉन्फिडेंटली कह सकता हूं इट इज कमिंग. तो सावचेत हो जाइए, संभालना इतना भी कठिन काम नहीं है ना, सिर्फ वाणी और व्यवहार को तो कंट्रोल में रखना है। जरूर से कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो कर ले, साथ वाला बेल आइकॉन दबा दीजिए। और हमसे अगर लाइफ के किसी प्रॉब्लम के लिए सॉल्यूशन चाहते हैं, स्वागत है आपका। व्हाट्सएप नंबर थंबनेल में दिया हुआ है, कॉल मत कीजिएगा, कॉल्स हम नहीं ले पाएंगे। अपना नाम, बर्थ डिटेल्स और प्रॉब्लम्स व्हाट्सएप नंबर nine seven one four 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 three one one zero के ऊपर लिख दीजिए। अक्षय जी आपको वहां पे मिलेंगे, प्रोसीजर वहां पे समझा दिया जाएगा। नए वीडियो के साथ फिर मिलेंगे। जय हिंद।